सुनील के धन-धना-धन शो में नजर आईं कपिल शर्मा की बुवाजी कपिल शर्मा ने इन दिनों खराब सेहग और विवादों की वज़े से छोटे परदे से दूरी बना रखी है वहीं दूसरी और कपिल के कोस्टार रहे सुनील अपने नए शो धन्दनाधन की वज़े से सुर्खियों में च्छाय हुए है हाल ही में सुनील के इस शो को कपिल शर्मा की बुआ जी उपासना सिंग में ज्वाइन किया है बुआ जी अली असगर के साथ नए शो में पुराने अवतार के साथ नजर आ रही है उपासना सिंग के शो में एंट्री करने की प्रीती सिमोन की बहन नीती ने दी प्रीती सिमोन और कपिल शर्मा के बीच रिष्टों की तक्रार इन दिनों जगडाहिर है वो कपिल की एकस गरल अप्रेंड और शो की क्रियेटिव हैड रह चुकी है बता दे सुनील ग्रोवर के नए शो में कपिल शर्मा की पुरानी टीम पहुँच चुकी है इसमें सुगंदा मिश्रा अली असगर के नाम शामिल है लेकिन आज बात ये है कि क्रिकेट कॉमेडी पर बने इस शो को फैंस खास पसंद नहीं कर रहे हैं कपिल शर्मा का नया शो इन दिनों एक महीने के लिए सस्पेंड हो गया है उनकी जिंदगी बेहत मुश्किल दौर से गुजर रही है विवाद उनका पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रहे हैं कपिल के पुराने साथ ही बार-बार उन्हें बीमार बता रहे हैं कपिल की सेहत को लेकर अब एक ताजा अपडेट सामने आया है बलेवुड भंगामा की रिपोर्ट के अनुसार इन दिनों कपिल शर्मा दवाईयों के हैवी डोज पर है कहा जा रहा है कि वो एक दिन में करीब 20 गोलियां खा रहे हैं